मैं डिज़र्विंग था और अब तो मैं हूँ नहीं तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, चाहे Koi bhi Winner Bane, करण बने, शमिता बने, रश्मि बने, जो डिज़र्विंग है वो बनना चाहिए, पर मैं डिज़र्विंग था, अब मैं वहाँ पे नहीं हूँ। ये स्टेटमेंट देते हुए नज़र आए Umar Riaz। तो इस बात में तो मज़ा आ गया, मज़ा आ गया। जब Umar Riaz का इंटरव्यू देखती हूँ ना तो बड़ा मज़ा आता है देखकर। ऐसा लगता है कि अरे यार, बंदे ने सब कुछ सटीक तरीके से, बहुत प्यारे तरीके से उन्होंने सारी अपनी बात रखी जिस तरीके से उन्हें रखनी चाहिए। उनका इंटरव्यू देख के ऐसा लगता है कि he is a very mature person, but जो दिल में होती है वो जुबान पे नज़र आ जाती है। जिस तरीके से उनका पहला जो लाइव आया था और उसे देख कर ऐसा लग रहा था कि माय गॉड, ये क्या हो गया, ये क्या हो गया। फैंस थोड़े डिसअपॉइंट हो रहे थे, पर फाइनली फैंस को उनके सारे क्वेश्चन का जवाब मिल गया। तो आपके दिमाग में भी ऐसा कोई क्वेश्चंस है जो आप Umar Riaz से पूछने चाहते हो या किसी और से पूछना चाहते हो या दिमाग में है तो प्लीज़ कमेंट फास्ट।